जैसी क्रिष्णा जै माता जी अदानी परिवार द्वारा कई प्रोजेक्ट किये गए है कई व्यापारिक संकुलों की स्थापना की गई है और जहाँ जहाँ उन्होंने व्यापारिक संकुल बनाए है व्यापार एक जो production house बनाए है उसके साथ साथ उन्होंने अपनी एक नीजी कमपनी चैरिटी के धोरण पर बनाई है जिसका नाम है अदानी skill development center और ये पूरा समभाल रही है पृति बेन अदानी और पृति बेन अदानी और उनके सयोगी कार्य करता सब मिलके इस development center द्वारा गरें सभागी बना के उनको अपनी जीवनचरिया परियाप्त कराई है अपने आप उनके अंदर छुपी हुई skill को उन्होंने जागरत किया है उनोंके अंदर जो हुन्नर था उस हुन्नर को उन्होंने उजागर किया है हलो नमस्कार जय भारत आज अदानी skill development जो चार साल से कारेरत है और पांचवे साल में मंगल प्रविस होने जा रहा है तो इस अउसर पर कि अधानी स्किन डेवलेप्पेंट को अम यही आशिरवात देते हैं कि पूरी हिंद्युस्तान में आज अधानी को कौन नहीं जानता है इसा कोई नीए पूरी विश्व में आदानी का नाम है क्योंकि अधानी जीने हैं हेल्थ वैल्थ और सिख्षा और अपने सास्त्रों में बताया है कि सिख्षा दान के मुख्यदान है यादेवी सर्वभूतेशू विद्यारुपेण संसिता नमस्तस्य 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 नमूनमहा तो विद्यादान सर्वसरेष्ट दान है और हमारे अदानी स्किल्ड डावलेपमेंट के डिरेक्टर स्रिमति पृति बेन अदानी उनको हम तहे दिल से खोब अभिवाधन करते हैं और उनकी जो ये टीम की जीत है वो जीत टीम के इसाब से है तो अदानी स्किल डेवलेप्मेंट के जो टीम है उन टीम को हम दन्यवाद देना चाते हैं और यही प्रात्ना करते हैं मास्वरस्वती से के उत्रुत्तर अदानी स्कील डेवलेप्मेंट को प्रगती करे और आने वाले सालों में एक अपना नाम कायम करे यही शुपकामना के शार्ट जै हिंद जै भारत अदानी स्कील डेवलेप्मेंट सेंटर चार वर्ष पूरा करी ने पाचमा वर्षमा मंगल प्रवेस करी रहुचे अत्यार सुधी अंदाजे साहीट हज्चार्थी वधू विद्यार्थियोए लहाब मिलवेल छे अदानी सिकल डेवलेप्मेंट सेंटर ना संचाल लकोने अभीन अंदन साथे उत्तर उत्तर प्रगती करे तेवी सुद कामनाव पाठ हो जुन। चै जाय गर्वी घुजराद नमस्कार आपने सव जियारे आजे कोरुना महा मारी साथे सम्मगर विश्व साथे जुजी रया ची ये त्यारे आप सव घरमा आसो अने सुरक्षित अशो एवी परमकृपाणू परमात्माने मारी प्रात्ना चे आपने सव आमाती भाहर नी कडिये औने एक नवी दिशानी प्रगती मा आगलवधिये एज सुबेच्चा साथे सक्सम स्कील डेवलोप्मेंट सेंटर ने जेरे चार वर्ष पून थवा जैरेया चे अने जेमा साहीट अजार करता वदू लाबार थी ओए पोत्तानों अलग-अलग शेत्रमा लाब लिदो छे तेरे आप सव ने आजना दिवसे अभी नंदन करता हुँ गर्वनी लागनी अनुबहुच्चु साथे साथे आप सव जे तेक शेत्रमा कोर्स करियोचे तेक शेत्रमा आगलवधो अने उत्तर उत्तर प्रगती करो एवी आजना दिवसे उँँ आप सव ने सुबेच्चा पाट हुचु अने आदिवस दिवस निमित्ते खास करी ने सक्समस्की डिवलोपमेंट ना ट्रस्टी टीचर्स अने रामकृष्ण अमिशन ना ट्रस्टी के जे ओए खुब सहसाकार करी अने आप सव द्वारा आटली मोटी संख्या माजी आरे लाभार्तियोंने लाभपावी तेमने कार प्राकिर्दीने उज्वड बनावा जहिरे आछो त्यारे फरी थी एक वार आप सर्वेने अभिनन्दन पाट हुचु अने उत्तर उत्तर प्रगती करो एज सुबेच चा जै जै गर्वी गुजरात जै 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 गर्वी गुजरात नमस्कार मीत्रों नुँ जिगनेश अटेल अमधाज मीन्सिपल कॉर्परेशन मां हेरिटेज रिक्रेशन और कल्चरार कमिटी नी चैर्मेन तरीके फरद अजया करूछु मीत्रों सहर्स साथे जणावु चुके मारा विस्ता नववाड़ मां अधानी ग्रूप द्वारा स संचालित अधानी स्कील फाउन्डेशन मां आज चार वर्ष कम्प्रीट थाई और खुप सारी कामगीरी और खुप सारू सिक्षन मारा विस्तार मां अधानी ग्रूप द्वारा आपफ़ामावे चे सदर संस्ता मां आज सुदी साहिट जार विद्यार थियो है तेमां पोत अधानी कारकीर्दीने शार्प शेप आपी और चम्माज मां जुदा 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 क्षेत्रे आजे द्यों पोताना फिल्म मां काम कारीक्षिल थाई और जीवन नी रोजी रोटी कमावी रहा छे मित्रो आनन्द साहिशे कि आवा स्किल्ड डेवलप्मेंट मा सुंदर क्लासिस मारा विस्तार मा अधानी जो या मोटा ग्रूप द्वारा संचाली राया छे और तेमने आ भूद पूरुव तालीम कार्यावाई ने खुब बिरदा हुशु और आ साथे बंदन परी खुब अधिरंदन पाथुशु अभारा Hello, I am Dr. Hasmukhwara. I am a guest host surgeon working in a specific role for hospital more than 35 years experience in medical field. First of all, let me express my gratitude and thanks towards this organisation. The Adhani Skill Development Programme is a great, great program and the great work done by Adhani Charity Vultos. I really hearty us congratulate and thanks to Choy Parson, Dr. Pithivay for such a great work. They are giving a basic training in the men, those who are very much required for the society, mainly nursing, electrical parts and these all trainings are being given as a practical way. I know in the last four years around 60,000 people have been trained and they got the jobs. I have been to the centre personally, I have seen the people, they are very good, very very good. They have all basic knowledge and practically they are superb people. And I think the way in which they have progressed in four years, much more better progress in the future. And once more, I thanks and congratulate to all the people involved after this. Thank you very much. I am Chris Kahn-Dudde, cluster-red HR, Adhani raikate cluster. Adhani Skill Development Center for the Sanchali Project, Sacham, I talk a whole 4 months to complete the whole group. In the past four years from Adhani Skill Development Center for the Sanchali project, the previous four years from Adhani Skill Development Center for the Sanchali project, had gained 50,000 as the more kids. And now they were doing their job and doing their job and their life. को पार्जन कर रहे हैं आज कोविद नाइटीन के प्रभाव में हम लोगों की चुनोकियां और बढ़ गही है जबकि गाउं में हमारे जहां पर योजनाय चल रही हैं वहां के आसपास के लोग जो बाहते थे आज वो अपने घर को वापस आ जा रहे हैं ऐसी इस्तिती में उन अच्छे से प्रिशिच्छों जेंगे जिस्ते वो सुच्छम बने और आत्म निर्वार भारत में अपना सहयोग दे सकें साथी साथ ई-लर्निंग का भी क्लास हमारे प्रोजेक्स अच्छम में सुरू किया जा रहा है मेरी बहुत बहुत सुकामनाए है मैं बदाई है कि ये अच्छा कारे शुरू किया जा रहा है और मैं शुकामना देता हूं कि इस ई-लर्निंग के माद्यम से हमारे युगाओं को और भी लाग मिलेगा है धन्यबादा है This is a very very important occasion for me and Adani Veninyam Ports because in the last three years Adani Skill Development Centre has trained almost 6000 people in and around Veninyam area That means we have imparted the lives of 6000 people to go and contribute to the growth of Kerala, to the growth of the nation And one of the prime need that today we are facing for younger generation is how to impart skill, how to make them contribute and how to have skill in their hands so that they can do something positive for the growth of their community, of the society around So it is a big milestone I wish all the best to Adani Skill Development Centre because whether it is digitalization or logistics training or banking space They have done a fantastic work in Veninyam area and the entire Kerala appreciates this So I assume that ASDC would be doing similar work in other states as well So thank you very much ASDC and congratulations on completing four years On its completion of four years in skilling the people at Veninyam We, Veninyam International Sea Port Limited is the implementing agency for developing an international container and shipping terminal like Veninyam In which Adani Veninyam Port Private Limited is the concessionaire And Adani Skill Development Centre comes under Adani Veninyam Port Private Limited This project upon its completion would require quite a lot of skilled labour and I hope Adani Skill Development Centre will be able to deliver good quality skilled labour to support the port project and arrayed activities I wish Adani Skill Development Centre all success in achieving the deliverables and the objectives from time to time Thank you Thank you Hi everyone, I am TV Vinod, Head in Community Skill Park and Business Development Divisions of Additional Skill Acquisition Program Under the Higher Education Department Government of Kerala We are very happy to note that Adani Skill Development Centre has completed four years after getting established We wish them all success and this is a very right time for all these kind of skill development activities Especially in the post-COVID scenario where all the educated youngsters will be available for skill development activities We hope Adani Skill Development Centre will be bringing in more futuristic skill programs that will enhance the employability of the people So that they can get the jobs of their aspirations once the recruiter starts their onboarding after the COVID pandemic Thank you all I congratulate all Adani Skill Development Centre team members for successful completion of four years of project Saksha Also I convey my best wishes for their onward journey towards skill development of Indian youth and empowerment of Indian women Project Saksha as name suggests is all about self-sufficiency through skill development Adani Skill Development Centre always extended the helping hands to all such persons who wanted to do something But lacked skills ASDC could make around 60,000 people across India Saksha that is capable in various trades followed by providing job replacement as well as creating an opportunity for self-employment At Kawai in the vicinity of our plant Our team conducting three regular courses on beauty therapist, tailoring and digital literacy Till date we trained 5,501 people Women empowerment and education are being two greatest pillars of our nation building We at Kawai designed the course of beauty therapist and self-made tailoring to empower local women and to generate livelihood for them in local level Similarly digital literacy course is focused on students and local youth to acquire knowledge on information technology, digital platform and computer systems which are very much useful in the age of digital India I again congratulate entire Adani Saksha family for doing such wonderful work towards nation building and wish them great success for their future endeavors Thank you Hello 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 I am sure everyone is realizing that today The Adani Skill Development Centre is bringing people to build a foundation and create a foundation of the foundation of our nation and our foundation of our foundation for our foundation for our foundation We have been working on 4 years for the foundation of their foundation They are all responsible for that So everyone is very passionate about Now, Adani has given the foundation of skill development, the foundation of the foundation for the foundation of the foundation of skill development यूद को इस कारिकरम से चोड़ा है और अब लगब साड़े 5,000 के आज पास हमने इन कारिकरम से लोगों को हुनर हाथ में दिया है अब हम जो हुनर देच चुके हैं देखते हैं कि बोल लोग अपने आपको आत्मनेर पर महसूश कर रहे हैं और अपनी सवंटा के उन साथ कुछ न कुछ भोजगार कर रहे हैं जैसे कि कुछ महिलाओं के हमारे यहां सिलाई परिक्शन लिया था वो बहने आज अपना खुद का वैशाइच चोटा मुटा चला रही है और अपने घर को सहयोग कर रही है जो बच्चे डिस्टल इंटर्सी के माध्यम से हमारे यहां से धियन करके रहे थे वो आज कोरोना कोविट 19 में वर्दान साबीत हो रहा है कि लोगों से कैसे कनेक्ट किया जाए और यह एक वर्दान साबीत होगा और घविशे में भी यह यह नीव का पत्र साबीत होगा इस उकलबदी पे मैं सभी लोगों को जो इस सक्षम से जुड़े हुए हैं और भारत को आतना दिर्वर पराने के लिए जो कारियर करने हैं उन सभी को मैं बहुत-बहुत दन्यवाद देता हूँ आप लोगों का बहुत-बहुत आवाद के आपने अदानी पर इस्वास किया और इस कारिक्रम को भारत निर्मार में संयोग देने के लिए पहल की जैहें जैवारत Hi, I am Rajesh Ranjan, working with Adhani Foundation as Unit CSR Head at Sarguja Site. I take this opportunity to wish Adhani Skill Development Center for completion of four years of its project Shaqsham, through which many rural youth from rural area have been skilled in various trades through which they got employment with various industries and many of them started their own enterprises. So, for completion of four years of Shaqsham, I wish all the best to ASTC. Thank you. आज से चार साल पहले सक्सम की जर्णी शुरू हुई थी, सक्सम ने पिछले चार साल के छोटे अंतराल में पचास हजार से ज्यादा बेरोजगार युवाओं को रोजगार लक्सी ट्रेनिंग देने का काम किया है पचास अजार में से अधिकतर युवाओं, आज किसी न किसी छोटे बड़े रोजगार के साथ जुड़े हैं और अपनी आमदनी कमाना सुरू की है अभी लोकडाउन सल रहा है, लोकडाउन के कठीन दोर में ओनलाइन प्लेटफों के माद्यम से सक्सम ने अपनी यात्रा सुरू रखी है ये सबसे ज्यादा उच्छा वर्जग बात है आने वाले समय में सक्सम ज्यादा से ज्यादा ग्रामें और सहरिक छेत्रों के ऐसे युवाओं के साथ पहुंचेगा जो अपनी स्कील डेवलप करके रोजगार के छेत्र में काम करना चाहते हैं आज के सक्सम दीन के आउसर पर मैं पूरी सक्सम टीन को मेरी तरफ से अर्दी बधाई और सुबकामनाई देता हूं अदानी स्किल डेवलोप्मेंट सेंटर जिसे हम सक्षम के नाम से जानते हैं इसके आज चार वर्स पूरे हुए हैं और इस अवसर पे मैं हमारे सभी कलिक्स को बधाई देता हूँ मैं याद करता हूँ 2016 जब हमने पहला सक्षम सिलाई के इंदर हमने शुरुवात की थी और सक्षम नाम वहीं से गोड़ा से ही आया यहाँ पे अदानी स्किल डेवलफ्मेंट सेंटर के माध्यम से हम लोग सिलाई में बार बेंडिंग, फिटर, इलेक्रिशियन, जीडिये के कोर्सेज हैं हमारे पास, होस्पिटलिटी, इस तरह के अनेक कोर्सेज को हम लोग कर रहे हैं डिश्टल लिट्रेसी यहां का काफी बच्चों को पसंद आया है, ज्यादा तर ट्रेनीज ने हमारे यहां स्वारोजगार को अपनाया है अपर ट्रेनिंग के बाद, मुझे लगता है कि तकरीवन पांच हजार बच्चों को हम लोगों ने ट्रेन किया है और यह बच्चे क वहां का काफी अच्च जो हमारे हैड ऑफिस से भी हमारे हैड अच्च से अच्छे करते है यहां पे हमारे का मारीOoh तर्ष्चं का काम ढई एक सैक्प रहां करते हैं टीजय कुछ कर दिए हम कर दो किया किना लूब खेंटेगा। to the needs of the industries, we have another program that's digital literacy. How important is, we have to look into the aftermath of Covid. In fact the community women, they taking this as a tool for their empowerment. Many online transactions, bill payments, whether it is water or electricity, school student's payment, e-commerce, everything is happening to this digital world. It has its own importance in the aftermath of Covid. now we are looking for a good time with government of kerala for setting our community skill park which is of international standard we are committed to that and we'll make sure that our section progress in coming years thank you अधानी फाउंडेशन सक्षम प्रोजेक्ट को मेरी तरप से बहुत बहुत बढ़ाई बहुत सारे लोगों के जीवन निर्वा के लिए प्रोजेक्ट सक्षम ने जो माइस्टोन एचिव किये है उसके लिए बहुत-बहुत कॉंग्रेचुलेशन्स मैं टीम के लीडर्स को और